अगर एयर शो हमारी सरकार में होता समाजवादियों की सरकार होती तो सबसे पहले हमारी कुर्सी लगी मिलती वहाँ पर मैं एयर शो को देख रहा होता लेकिन हमने अगर एक्सप्रेस वे देश का सथ से बैतरिन बनाया तो हम राश्वादी नहीं है अगर हम एयर फोर्स को बैतरी वो हाईवे दे दें जहां पर जरूरत पढ़ने पर इमर्जनसी में या कभी लड़ाई हो वहाँ पर उनके हवाईजाल उतर जाएं वह भी लड़ाकों बिमान हम राश्वादी नहीं कहलाए जाएंगे मोकिवन दे कहीं भी दिवाली मना सकते हैं वो दिवाली घर पे कैसे मनाएंगे तो हम भी अपने सीनियर उज्यूनियर नौजवान जो हमारे साथ पढ़े हैं फोज के हैं मैं उससे कहूंगा कि कभी तिवार पे हैं और जहां तक ताजमेल की बात है मैं जब छोटा था जब मैं दॉल्बल मिल्टरी स्कूल पढ़ने जा रहा था उस समय रास्ते में ताजमेल पढ़ा तो उस समय मुझे ताजमेल लेकर के गए वो तस्वीर आज भी है मेरे पास जब मुक्यमंत्री बन गया तो मुझे चारों तरफ से देखने का मौका मेला ताजमेल क्योंकि मैं आर्किटेक्चर को एप्रिचेट कर सकता हूँ और मैं नहीं एप्रिचेट किया उस को उसके आज पास जो इंफरेख्रन बेहतर हो सकता है वो किया और साथी साथ मैं और डिम्पल दोनों बैठ करके एक बेंच का उधगाटन भी किया अब हमारा इंतजार के वाल इतना है कि जब मुक्षमत्री जी जाएंगे तो ताजमेल के सामने जब उनकी फोटो आएगी तो वो कैसी लगेगी उसका इंतजार है भी जाएंगे